अर्विन पाठक पुने महाराष्टा से आप सबी लोग का स्वावरेत करता हूँ, सबी लोग को कोटी कोटी प्रढाम करता हूँ आप सब भारत के सरुष्देश चीफिट सके हैं, तो आप लोग को मैं कुछ छीज नया चीज बताने के लाएं ह MOSY प्रैक्टिस में जरूर ही काम आने वाला है तो हम लोग आज लेप कल्पना या लेप कल्पना इसके बारे में देखेंगे तो आप लोग के प्रैक्टिस में इसका जरूर उपयोग हने वाला है ऐसा उम्मेद करता हूं सबसे पहले मैं आप सबी लोग को रक्षा बंदन की सब लोग हमारे लिये आयूश दरप्रण के सबूं बहुत भी ज्यादा तो जो भी आप लोग की चिकीचता होती है उसमें आप लोग का भी कल्यान ओर मैं आज क्रैप्यले शुरू करता हूं आज हम लोग लेप विधी ज़ो तो बहुत सरे ग्रन्तों में बता है लेपविदी, तो मैं आज आईरवेद के बहुत सरे ग्रन्तों से चुन-चुन के मैं लेकर आता हूँ, उसी में से एक है आर्रिवेद्धिक कलानी दि, नामकर एक बहुत अच्छा महराश्म प्रसिद्ध किताब है, उसमें 84 लेपकलपना बताई हैं तो मैं आज जितना बता पाऊंगा आप लोग सुनिए आप लोग को जरूर ये काम आने वाला है इसी तरह से हम लोगों ने चरक सेंटा में भी देखा है आरगवध्य अध्य है जो है तीसरा चप्टर जो सुत्र स्थनक है उसमें भी बहुत सरे लेप अलेप प्रल करता हूं मैंने अपने सर्थ समिर्च मदगनी सर जी के क्लिनिक में सब सीखा है देखा है तो वही नौलेज में आप लोगों से भी शेयर करने के लिए यहां पर आया हूं जब हम लोग लेप विधी का पढ़ते हैं तो ग्रंतु में क्या लिख है वह हमें आप लोग को बता आउंगा इसमें बोलना है कि आलेपस्य चा नामा नी लिपतो लेपस्य लेपनम दो शगनों विशाहा बरनों मुख लेपस्त्रिधा मता हा पता आलेप जो रहता है जो बही परिमार्जन चिकित्सा में आता है बही परिमार्जन चिकित्सा का मतलब है कि जो एक्स्टर्नली एप्लिकेशन के लिए जो चिकित्सा होती है उसको हम लोग मतलब उसके अंडर में जो रहता है एक अंतर परिमारजन चिकित्सा होती है जो इंटर्नली मेडिसिन दिया जाता है बही परिमारजन जो चिकित्सा होती है वो बाहरी बाहर दिया जाता है तो मैं आप लोग को वही अपने ग्रन्तों में तिन टैप के बताया लेँ तो दोशगं जो दोशों को शमन करते हैं विशगंone जो शरीर में विश्व का प्रभाव हो गया उसको नश्ट करते हैं उसी तरह से वर्न है जो शरीर का तुte कर्ण किया कि अप पहले के जमाने में आयरुवेदिक बही परिमार्जन जेकित सा पहले से आ रही है सुन्दरता सभी को प्रियर रहती है तो इसलिए दोशगन हो गया विशगन हो गया और वर्न हो गया यह तीन टैप के अलगलग मनस्पतियों का योग होता है यह आप लोग अपने प्रैक्टि और ज्यादा अच्छे हो जाएगे इसमें हम लोग लेप के कितना लगाना है उसका भी अलगलग प्रमान दिया गया है आप लोगों ने पढ़ा है लेकिन आर्यवेद्दे कला निदी जो पुस्तक है इसमें क्या बता है वह मैं आप लोग को बता रहे हैं कि अगर हम लोगो है दोशगन लेप उतना लेप लगाना चाहिए उसके पाद में विशगन लेप लगाना है तो वन थर्ड मतलब उंगली का अंगुल प्रमान जो रहता है उसका वन थर्ड अगर ले लिया तो और वह भी पेशेंट का अंगुल प्रमान होना चाहिए तो उसका वन थर्ड दे चुछ लोग पानी के सांद लगाते हैं कोई गुलाब जल किसांद लगाता है एक घी के चाहि लगाते है वितेय्स करके लागाते हैं ऐसकीस्री कि कि तो तो वह अपना अपना तरीका हो सकते लगाने का लेगिन आइरवेद में शुद्द, क्यमिकल का प्रयोग नहीं किया गया है आइरवेद में पानी, घी और तेल, मखन इन सब कहीं प्रयोग किया जाता है पेट्रोलियम जली जो है वह तो बाद में आया वह केमिकल है उसका प्रयोग तो बाद में होने लगा उसके बारे में आईरवेद में आचार्यों ने नहीं बताया जो बता है वह मैं आप लोगों को बता रहा हूं तो इसमें बता रहे हैं कि जब लेप गीला होता है पानी के स तो पूरा अंदर से त्वचा के उपर चिपका चुपका है वह स्नेहांश को खिच लेगा और ड्राइने से और रिंकल्स पढ़ेंगे क्रैक हो जाएगा इसलिए गीला गीला जितना है और थोड़े सुखने लगे तभी उसको स्वच्छी कर लेना चाहिए साफ कर लेना चाहि है कि लेप का कार्य जो रहता है वह त्वच्छा में शोशित होता है वहां ब्रहाजक पित्त का कार्य हो जाता है व्यान वयुका कार्य होता है तो उसका इफेक्ट बहुत ही अच्छ होता है ब्रहाजक पित्त कर लेता है और वहां पे पित्त की क्रिया होती है तो इसलिए ग लगाना है से नहीं है पूरे बॉडी में भी लगाया जाना चाहिए अगर जिसे कुष्ट व्यादी है या स्किन डिसॉर्डर से अलग लग तो अच्छा विकार है उन सब में लगाने के लिए लेप बता है उसी तरह से अब क्या-क्या उसमें में मेडिसीन यूज किया जा सकता है मैं कुछ-कुछ लेप बताऊंगा 84 लेप बताने का शायद उतना आज मौकर नहीं मिल पाएगा क्योंकि टाइम का भी लिमिटेशन्स रहता है एक नाट हुझे एक नाट बस एक नाट हुझे तो मैं अभी दोशगन लेप के कुछ कंटें बताऊंगा घटक द्रवे बताऊंगा आप लोग मेरा लेक्चर सुनना चाहें तो सुनिए दिमाग में जाने दीजेने तो नोट डाउन कर लिजेगा बाद में तो इसमें दोशगन लेप जो रहते हैं जो वात पित कफ इन तीनों को बैलेंस करते हैं कभी-कभी क्या होता ह है कि तौचा में बहुत जयादाप लागेर हे पितदBACK बढ़ा हुआ है कभी-कभी रुक्षता बहुत बढ़ा बढ़ जाती तो वहःसتे के वज़वाजी से होता निए लेना है पुनर्म नवा प्लस देवदार लेना है शुन्थी लेना है और शिरीष का अप लोगो ने देखा हुगा जो विशग्न में स्त्रेश्ट होतेया और जो शिग्रु का छाल होता है शीगुरू का जो छिलका होता है त्वच्चा होता है वहां त्वक लेना है शीगुरू का त्वक यह पांचो अशदी मिक्स करके और फिर कांजी में मिक्स करके और फिर लेप लगाने दोशग ने लेप कितना है तो अंगुल के वनफोर्थ भाग इतना मोटा ले कि चेहरे पे त्वह चैना पए का मज्फ हो गता हुए वहान भिखी कम हो जाती है और दोशों का Isn't भी शमन हो जाता है दूसरा है कि विभी तक तो क्या करना है कि विव ध्यक्ताल तो क्या करना है कि विदि तो पुरे बॉडी में आ। बहुत ही आइच्छा दाहा कम हो जाता है। मैं अपने पापा के साथ एक बार सावंत वड़ी में गया था तो वहां पर बहुत सारे लोगों को मैंने देखा था कि आयरवेदिक कॉलेज के लोगों ने बेहडा का फल का मज्जा दिया था और वो लोग लगा देते थे कि मैंने पुछा क्यों हूँ आसा तो वह बोलते हैं हम लोगों ने नॉन्वेज बहुत खाए तो नॉन्वेज के वज़ए से इतना ज्यादा नॉन्वेज और आलकॉल पी देते कि पूरे बड़ी में बर्निंग होता था तो आयरवेदिक डॉक्टर लोगों ने दिया था और अत्वचा विकार विसर्फ इन सब में दशांग लेप इसका प्रयोक करने के लिए बता हैं तो दशांग लेप में क्या क्या है तो शिरिष लेना है शिरिष का चून ले लिजे संप्रमाण में शिरिष का चून ले लिजे फिर यश्टी मदू ले लिजे तगर ले ले सब पानी में मिक्स कर दिया और फिर जितना यह कल्क बनेगा उतना ही इसमें थोड़ा घी डल देना है softness आने के लिए थोड़ा वहां पर शनीक देता रने के लिए और फिर पूरे बाड़ी में लेप लगाने जहां पर भी विशविकार हो हो विकषप हो जो जो एरिया में जहाँ पर विश्विकार है विश्वोर्ट जैसे फोड़े फोड़े आ गए हैं बहुत जाधा सूज आ गई है इह और दुष्ट व्राण हो गया है वहां पर द्शांग लेप का प्रयोक बहुत है दशाम लेके कंटेंज में फिर से बता देता हूं जो आप लोगों काम है तो शिरिश है यश्टी मदू तगर रक्त चंदन इलाइची जटामांसी हल्दी दारू हल्दी कुष्ट और उशिल इसका प्रयोक करते हैं तो इसका पहले पानी में कल्क बना के लेब जैसा बना देत है उसी तरह से सूजन आ गई है स्वेलिंग आ गई है और दुष्ट बराण में दशांग लेप का प्रयोक करने से बहुत ही अच्छा फैदा हो जाता है इसी तरह से एक होता है विशगने लेप विशगने लेप जो है वह वह वन ठर्ड अंगुली प्रमांट से बन ठर्ड इतना मोटा लेप लगाना है तो यह क्या करना है कि बकरी का दूद लेना है बकरी के दूद में तिल को पीछ देना है और उसके बाद में जो मखन होता है वह डाल देना है और इसको मिक्स कर देना है बकरी का दूद हो गया काला तिल हो गया और मखन हो गया इसको मिक्स करके और फिर क्या करना है कि वहाँ पूरे बाड़ी में लेप लगाना है तो कोई भी विशारी चीज बाड़ी में चला गया है तो वहाँ विशगन प्रपाव करता है बक्री का जो दूद होता है वो विश्च को दूर करता है और तिल डाल दिया और फिर मखण डाल दिया तो और नहीं पूह उच्छ हो जाता है इससी तरह से पानी में काली मिट्टी जो रहती है काली मिट्टी को डाल के और उसमें घ्रा मखन डालके लेप लगा दिया तो उससे क्या होता है कि जो कभी-कभी भलातक का बीज लग गया यह पहला थाल या जलन हो जती यह फिर जो हैड्रोकलोरिक एसेड यह कोई एसेड पढ़ गया उसके वज़ास से जो सू जा जाते जल जाते थोड़ा तो वहां सब काली मिट्टी और मखन पानी में मिक्सर के लगा दिया तो वह तुरंती काम करता है आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सरे ऐसे मतलब अत्याचा करने के लिए एसेड फेक दो हम चिकीचा के परपत से जो भी बात करें वो कर रहे हैं तो काली मिट्टी को पानी में मिक्स करें और महराष्ट की मिट्टी जो है वो काली मिट्टी है जो नौर्थ इंडिया की गंगा का पूरा बेल्ट है वह एरिया वहां की मिट्टी गोरी मिट्टी लेने और उसमें पानी डलके थोड़ा मखन डलके उसको अगर लेप लगा दिया तो जो भलातक भलातक जो रहता है उसका बीच से या फिर उसके तेल लगने से या कोई एसिड गिरने की वज़े से अगर तवचा खराब हो दिये वह लेप लगाने से विश्च का प्रमाण परिणाम है वह पूरी तरह से ठीक होते हुए पाए जाता है इसी तरह से क्या करना है कि नाग भसम लेना है अत्ति विशा लेना है उसी तरह से जो कडू दूदी लौकी जो रहता है लौकी का बीज जो कड़वा वाला लौकी का बीज होता है और तोरी जो रहता है उसका जो कड़वा तोरी का बीज होता है और मुली का बीज इन सब को मिक्स करके कांजी में मिक्स करके और लेप लगाना है तो इससे क्या होता है कि अगर किसी केड़े न होता है फिर से मैं बताता हूं तो नाग बसलीन है अतिशा के लेना है सब संप्रमण में काडवा वाला जो लॉकिए इसका बीज होता है और मुली लेगा ने से कीटक दन्ष जनन जो विश है कोई तरह के कीटक ने काट दिया लूता ने गया फिर कोई कीड़े ने काट दिया और उसके वज़ेसे पुरा स्वेलिंग आ गया तो वहाँ विश्ट को नश्ट करता है यह जो मैंने बता है और इसका जरूर 100% फैदा होता है विश्वर्ट में भी इसका बहुत अच्छा फैदा होता है विश्वर्ट मतला एक तरह से ब्लिश्टर सात होता तो वहां पे कीड़े कटने से लोग आते थे और वहां के खेटी में ये लोग के पास होता ही था से प्लिक्थ मिल जाता था तो मैं लगवाता सबक्किर्ट मैं इसले मैं आप लोग को ब्तार और तक यह बोलता हुए आ लोग इसी तरह से एक है कि रक्त चंदनादी ले इसमें क्या होता है कि अगर कांती लाना है कोई जदा चेहरा बोट डल हो गया है वह चेहरे पर कोई उज्वलता नहीं है प्रसंदता नहीं है तो क्या करना है कि रक्त चंदन लेना है मंजिष्टा लेना है यह सारे वर्ने वाले द् मतलब जो सीह के नाखुन की तरफ वनस्पति रहते हैं उसका मैं फोटो भी जूँँगा या आप लोग टाइप करिए ज्याद रहना की वनस्पति गूगल में देखें आपको फोटो मिल जाएगा तो उसका मूल लेना है या फिर जो बरगत होता है बरगत के जो ऐसे जड़ सुईधा है जो नीजे आ रहे होता है वटांकूर से आगे वह लेना है और इन सब को और सब मसूर दाल ऑठा लेना है ये विशख न में रएते तो इसको क्या करना है कि पीस देना लोग पीस के पारी में पीस के अच्छे से और पहले जमानी में होता था कि मिक्स yapt Shire cum लगा कर दो कि प्रश्पूलीबरभ आजको जो यह क्या होता है जो तो हमk आराथी में वांग पूलते है तो वह पूरी तरह से नष्ड हो जाता है यह और चेहरे पे काम्ती है ज자ती है फिर से मैं बताता हूं तो रत्त चंदन मंजीष्टा लोग्र कुष्ट वनस्पती और व्याग्रण अक्षि या přिर गोभिंद फ़ल का मूल कुछह गोविंद फ़ल को बोलते हैं उसका बून और जो बरगत जो जड़ होती हैं वर उसको ले के और फिर मसौ तबती ही तरह से थीक होते हैं चेहरे पर कांति लाना है तो वो श्राइट होते हैं कांजी मिले यह ना मिले आपनी के सांट भी इसका प्रयोग कर सकते हैं तो बहुत अचRP होता है इसी तरह से आप लोग को मालूम है कि मातुलूंग नाम का फल होता है मातुलूंग का मुल लेना है में उसी तरह से घी लेना है मनहशिला लेना है और गाय का जो गोबर का रस है वह लेना है और इसको मिक्स करके पूरे चरह परकाना है आप लोग बोलेंगे गोबर का रस क्यो मुत्र ऐसा मत सूचे आयर्वेद जो है वह चिकित सा पद्दती है और यहां पर वहां पर गोबर का रस जो हो रहता है वह थोड़ा शारिय रहता है वह क्या करता है कि पूरा क्लिंजिंग करता है चेहरे पे जो भी डेट सेल्स वगरा है उन सब को निकाल देता है और वहां प से agree झाल लेना है घी लेना है मना शिला लेना है ठोड़ा सा और यहां पर गया के यूपर रस माहीं इसको मिक्स्का चेहरे पर लगाना तो इससे क्या होता सब पूरी तरह से ठीक होता है और इसमें गोबर का रस का बहुत ज़्यदा सिग्निफिकेंट रोल है और मनाशिला का भी प्रयोग है क्योंकि हम दो हर्ताल से बनाए वह रस्माणिक का भी प्रयोग करते हैं मनाशिला और हर्ताल एक जैसे यह रहते तो इनका बहुत अच्छा रिजल्टर मुझे तो बहुत अच्छा पैदा हो इसी तरह से क्या करना है कि अगर बहुत ज़्यदे पिंपल्स आ रहें तो वागभट सहीता में बता है और आरेवध्य कला निदी जिस पुस्तक से मैं पढ़ा रहा हूं उसमें भी यही बता है कि लोद्र लेना है धनिया लेना है वच्चा लेना है इन तीनों के संभाग लेके और फिर क्या करने पानी में मिक्स करके जहां जहां पिंपल्स हैं पिंपल्स कभी बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं तो वह अगर लगा दिया तो पूरी तरह से लोद्र धनिया और वच्चा वच्चा मालूम है आप अब दोश्च वहां पर बढ़े हैं एक तरह से वहां पर ग्लैंड रहते से बैस्ट रहते मोडिफाइट वहां पर धूल्मिट्री जाके इंट्रेक्शन के पिंपल्स आता है यह आप लोगों ने पढ़ा है तो वह पूरी तरह से इंट्रेक्शन को दूर कर देता है पिंप गोचन लेना है और कालीमिर्च लेना है इन सबको मिक्स करके और उसका अगर लेप असको सम प्रमान मिले हुए और ज़हां जहां और सिंधा नमक लेना है इन सबको पानी में मिक्स करके और जहां जहाँ पर पिंपल वहां पर लगा दिया तो यह लोध्रादी लप या फिर जिसमें बोल रहे हैं कि सफेद शिरिष है लोद्र है और वच्चा है और सिंधा नमक है यह लोद्र से बना हुए इतना बढ़ियां काम करता है कि पिंपल्स को फुरी तरह से नश्ट कर देता है है इसके बाद में मैं एक और बता रहा हूं छो अर्ञव का लेप रहता है में आप लोक मालूँ में आप या पूरी तरह से ठीक हो जाता है वह तरह क्या होता है पोश्ट मेनेप पॉजल या प्री मेनपॉसल या मतलब आफ्टर थटी चेहरा पे बहुत ज़ज़ादा इसे जहीं जहीं आने लगता है यह पूरा प्यलने लगता है तो बहुत अने लोग परेश्छान होते क्यों कि रण्ते करना है कि कषाल लेना है। इनका सम्प्रमाण मिंख्स करके और भूबेस्टर कषाल लगाना है परूवन है मैं एकशने प्रास में घुनधा में घुली घुला होता कि यहां और लिया सब उसको जलाने के वद जो उसका मशी आएगा उसको मक्षन में मिक्स करके और उसका अगर लेप लगाएं तो वहां भी जो एकने हैं उसमें बहुत अच्छा फैदा होता है वहां मैंने यहां पे रेसकोर्स है तो जो घोडों का खूर होता है ना कब कि वहां घोड़े की नाल ल खुर के भाग को लेके और उसको मैंने जला के राख बना है और उसमें मखन डलके थोड़ा थोड़ा मैंने पेशन को दिया एकने के पिशन बहुत अच्छा फैदा होता है तो आप लोग भी इसका प्रियोग करेंगे तो यह कोस्मेटिक बहुत यह अच्छी दवाई है इस इसमें हमें और वह बर्थ मार्क भी बोला जाता है कि बहुत काला पड़ गया कुछ ऐसे ऐसे टीका टाइप आप यह बड़ा सा बिंदा टाइप बिंदी टाइप आगया कुछ हो गया तो फिर कैसे क्या करना है अलोपीदिक डॉक्टर तो उसमें केमिकल अगरा कुछ दें आत्मार्क वाला भी जो मैं यह ऐसे हाइपर पिग्मेंटेशन वाला कोई एक स्पॉर्ट होता है वह पुरी तरह से नश्ट हो जाता है अरक शीर का लेप वह शारिये होता है वह ज्यादा और उसमें हल्दी मिक्स करके और वाल डेली लगाना है दो से तीन मेल लगाने पर जड़ से पुरी तरह से ठीक हो जाता है इसी तरह से वट पत्रादी लेप यह नया लेप है जो बर्गत के जो बन्यान ट्री होता है उसके पत्तों से बनाया हुए लेप है तो क्या करना है कि बर्गत के बड़े-बड़े पत्ते लेने जो इसदम पक गए हैं कच्छे नहीं लेने फिर उसके बाद ने रक्त चनल लेना है पुष्ट बनेस पती लेना है दारू हल्गी लेने और लोद्रे लेना है इन सब तो वहां सब में यह बर्गत का पत्ते जैपत्त्री का जो पत्ता है वह रख्त चंदन कुष्ट दारू हल्थी और लोद्र इसका अगर पानी में मिक्सर के लेप डेली लगाए जाए तो तीन-चार महिने में वह पुरी तरह से तारुन पिटी का अच्छे से ठीक हो जाती है पुरी तरह से ठीक हो जाता है इसी तरह से एक पिढ़ने आकादी लेप बता है वह क्या करना है कि तिल जो रहता है तिल का पुराना जो गजक होता है यह पिंड होता है वह ले लेना है पुराना वाला गजक चाहिए और जो मुर्गी का जो विष्टा होता है वह लेना है द फिन्याक तिल के जो घजग नमिठाई उसको बोलते हैं तो आपके पास पूरा न現在 तो उसका भी काम आर्याता मुर्गी लिए यां मुर्गा का जो लेनें और तिल में और उसमें गोमत्र डालार के लेप जैसा और वह डेंट्रफ जहां जहां हुआ है वह रूट पे लगा दिजे पूरा देंट्रफ पे पूरा तो वह पुरी तरह से इसको ठीक कर देता है वह विशग नभी है और वहां उतके जो इनल्प भी सचीरराण के वह पुरी तरह से और halo और शूरो पूरी तर से नष्ट हो जाता है कि उसी तरह से लेप है खदीर अधी लेप हुए घ्यागना है खदीर लेना है नफशे सर्फा पत्त है इन 20禰ड को मिह निए अ Одत ज्यादा आर यूज़ाद दाद से पत्तिर करके इनके चुन को मिक्स करके गोमुत्र में मिक्स करके और लेप लगा दिया तो इससे क्या होता है अरुणशी का जो रहता है या दारुनक जो रहता है जो मतलब जिसको हम डेंड्रफ बोलते हैं वह पूरी तरह से ठीक हो जाता है या फिर कुटज की छाल लेना है और सिंध पहले अप्ते में थोड़ा फैदा दिखेगा आप लोग को और रोज लगा के लेप सुखने तक गीला हो के सुखने तक लगाना है जैसी सुख जैव वैसे उसको क्लीन कर देना है फिर से मैं बताता हूं खदीर लेना है नीम और जामुन इन सब को लेके और गोमुत्र में मिक आना है तो यह अरुणषी का यह दारूना को पुरिटर से ठीकर देता है इसके बाद आता है प्रियाल थ्यादी लिफ इसमें क्या गरना है कि प्रियाल वनस्पति के जो बीज होते हैं जिसको मराथी में चारोली बोलते हैं वह लेना है यश्टी मदू लेना है कुष्ट वनस्पति लेना है और सिन्ना नमक लेना है ये पांचो और शदियों को बारीक बारीक पीस देना है और उसके बाद में मदू में मिक्स करके और जहाँ पर दारूनक हुए वहाँ पर इसका लेप लगाने है तो यह पूरी तरह से प्रियाल आदी लेप का प्रियोग करने से बहुत ये अच्छा फायदा होता है फिर से मैं बताता हूँ यह दारूनक के लिए लेप है चारूली या प्रियाल का बीज लेना है और यह स्टी मदूलेना है कुष्ट बन नस्पती लेना है उडिद लेना है सिन्धानमक सबकर फीस के और इसको मधू में मिक्स कर के तर्फ अगर लगा दिया जाए पुरे अभी मैंने टोटल एक दो तीन चार पांच छे चार आठ नो दस ग्यादा बारा तेरह 14 14 बताए एक और बताके फिर मैं रुकूंगा क्योंकि एक ही दिन में 84 लेप नहीं बता सकता हूं थोड़ा-थोड़ा रुक-रुक के बताता हूं तो एक खस-खस बीजादी लेप बताए खस-खस बीजादी लेप जो है दूद में खस-खस के जो बीज होते हैं वह ले लेना है या तो इसको अगर हम लोग खस-खस के बीज को दूद के सांद मिक्स करके अगर लेप लगाते हैं तो यह दारूनक डेंडरफ में बहुत अच्छा फैदा होता है इसी तरह से आम का जो अंदर का जो यह रहते हैं का गुठली जो रहते हैं वह लेना है बाल हरित्की लेना है सुखा वह जो गुठली हम लोग फेक देते हैं वह यूज के लिए गुठली को फेकना नहीं उसको सुखा के रखना है वह कामत है दारूनक व्यादी के लिए तो जो उसका गुठल जो कोई भी दवय से ठीक नहीं हो रहा है उससे ठीक हो जाते हैं खस-खस जो रहता है अफुके बीच को खस-खस बोलते हैं तो वह दूद में मिक्सर के लेप लगाने एक यह हो गया या फिर दूसरा है कि आम का जो गुठलीक अंदर उसका पाउडर बनाने सुखा के और उसम को दूद में मिक्सर के उसका लेप लगाया तो डेंडर में बहुत ही अच्छा फैदा होते हैं अभी मैं 15 के लेप आज बता दिया हूं नेक्स लेक्चर में मैं आगया आने वाले लेक्चर साब देखते रहे हैं उसमें मैं आप लोग को और भी कुछ-कुछ लेप बताऊं यह open platform में बता रहे हूं कोई बीचीज छुपा नहीं रहे हूं और वही चीज बता रहे हूं जो आप लोग को काम आएगा आप लोग को मैं चाहता हूं कि आप लोग स्रेश चिकित सक्क बने और तो फिर मैं आप लोग को अभी एक करके समाप्त करता हूं continue अगर मैं जादा बताऊंगा तो ओवर हो जाएगा थोड़ा थोड़ा एरवेद देली पढ़ना चाहिए जो हमको फाइदा करें ठीक है तो मैं अभी का लेक्टर समाप करता हूं आप सब की तब भारत की सरुस्त्रेश चीकित सकें आप लोगी जो भी कॉमेंट्स है उसका मैं उत्तर देने का क कोशिश करता हूं एक मिनट रुख जाए एक मिनट मुझे यह स्क्रोल करने दीजिए एक मिनट बस डॉक्टर हर किरन किरन जी नमस्ते प्रणाम आपको डॉक्टर अर्विन जी नमस्ते प्रणाम आपको डॉक्टर सुरना जी नमस्ते प्रणाम आपको डॉक्टर रिचा द जरने की कोशिश करूँगा मैं शायद यहां पे स्क्रोल नहीं कर पा रहा हूं यह कुछ तो प्रॉब्लम है यहां पे आज एक मिनट उप जाएगा रहा है यहां पे स्क्रोल करने में ठोड़ा प्रॉब्लम हो प्रॉब्लम हो लिए टोटर प्रशांद वाग में नमस्ते प्रणाम आपको डॉक्टर प्रियंका राजपुत मैं नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर टिंकल यादव जी नमस्ते प्रणाम आपको, डॉक्टर अनुरिता सकट मैं नमस्ते प्रणाम आपको आप लोग भारत के सर्वस्त्रेश्टी की जगे हैं सभी लोग को रक्षा बंदन की बहुत-बहुत शुब कामने आपके भाई लोग का बहुत ही अच्छा उन्नती हो और आप लोग का भी हो सभी बहनों को बहुत-बहुत शुब कामने आप लोग का भी बहुत प्रेक्टिस बड़े ऐसे और आप लोग का स्वास्त अच्छा रहे ये शुब कामने में दे रहा हूं आयूश दर्पन के प्लेटफॉर्म से डॉक्टर मीनल गुपता जी नमस्ते प्रणाम आपको डॉक्टर विवेक अवस्ती जी नमस्ते प्रणाम आपको डॉक्टर ललिट सोनी जी नमस्ते प्रणाम आपको सबके सब आप लोग भारत के स्वास्त्रेश चीकित सके हैं तो मैं अभी का लेक्चर समाप्त करता हूं अभी हां आयूश दर्पन्ट टीम की तरफ से न एक पंच कर्म का ओनलेन सेशन किया जा रहे तो आप फोन के लिए पंच कर्म का होता है सुबह साथ बजे जो आप लोग को हाँ डॉक्टर तकदीर सिंग जी बोल रहे हैं कि डेंटरॉप में कौन सा लेप ज्यादे एफेक्टिव है यह जो मैं लेप बता रहूना है यह सब इंपर्ट बहुत ही ज्यादे एफेक्टिव है डॉ उसकी जानकारी आपको लोग को चाहिए तो मुझे मैसेज करिए मैं अपना नंबर देता हूं डॉक्टर अर्विन जी बोल रहे हैं कि वाइट हैर के लिए बताओ मैं बताओंगा अभी आने वाले सेशन में देखिए मैं बहुत सारा बताओंगा डॉक्टर जगजीत मोगा जी ठांक्यू रक्षाबंदन आपको भी बहुत ज्याद मुबार्ण को मैं अपना नंबर देता हूं किसी को अगर वाट्सप ग्रूप जोइन करना है आप लोग को सारे नोट्स वगरा चाहिए तो आप लोग को वाट्सप ग्रूप जोइन करना पड़ेगा तो उसके भी मिलेगा पंच कम करने के बाद तो मैंने अपना नंबर देती है अभी का मैं लेक्चार समाप करता हूं अब हम शाम को नहीं मिलेंगे अब हम डारेक्ट सुबह मिलेंगे माधव निदान के सेशन में तो अभी मुझे इजाज़त दीजिए ठैंक्यू प्रणाम सभी